दोस्तों, प्रधानमंत्री श्री नरेंद्र मोदी के 10 साल के समय काल के अंदर भारत के डिफेंस सेक्टर, इकोनॉमी और डिप्लोमेटिक सेक्टर में कई तरीके के उन्नति हुआ है। इवन देखा जाए तो आत्मनिर्भर भारत के संकल्प के कारण इसी 10 साल के अंदर भारत हथियारों के एक बहुत बड़े इंपोर्टर से हथियारों के एक्सपोर्टर में भी परिवर्तित हो चुका है। पर क्या आप लोगों को पता है कि प्रधानमंत्री श्री नरेंद्र मोदी के 10 साल के अंदर भी एक बहुत बड़े प्रोजेक्ट को लेकर भारत की तरफ से लगातार काम किया गया, लेकिन इसमें भी भारत को सफलता नहीं मिला। दोस्तों, मैं यहाँ पे Indian Air Force को मॉडर्नाइज करने के लिए खरीदे जाने वाले एयरक्राफ्टों का बात कर रहा हूँ। बेसिकली देखा जाए तो प्रधानमंत्री श्री नरेंद्र मोदी के इस 10 साल के समय के अंदर Indian Air Force को मॉडर्नाइज करने के लिए कई तरीके के इनिशिएटिव लिया गया है और इवन तेजस जैसे स्वदेशी एयरक्राफ्टों को खरीदने से शुरू करके एएमसीए जैसे एयरक्राफ्टों को लेकर अनुमति तक दिया गया। पर विदेशों से जो 114 फाइटर एयरक्राफ्टों को खरीदने को लेकर Indian Air Force की तरफ से जो लंबे समय से प्रयास किया जा रहा है वो प्रधानमंत्री श्री नरेंद्र मोदी के समय काल में भी पूरा नहीं हो सका। हालांकि दोस्तों, प्रधानमंत्री श्री नरेंद्र मोदी के साल 2014 में शपथ ग्रहण के बाद Indian Air Force की मॉडर्नाइजेशन के लिए सबसे पहला जो काम किया गया था वो था MMRCA मतलब मीडियम मल्टी रोल फाइटर एयरक्राफ्टों के टेंडर के अंतर्गत एयरक्राफ्टों को चुनना। बेसिकली इस टेंडर के अंतर्गत 126 फाइटर एयरक्राफ्टों को खरीदा जाना था और प्रधानमंत्री श्री नरेंद्र मोदी के कालखंड में ही राफेल एयरक्राफ्टों को खरीदने को लेकर चुना तो गया था, लेकिन केवल मात्र छत्तीस एयरक्राफ्टों को खरीदने के बाद इस टेंडर को रद्द कर दिया गया। हालांकि दोस्तों, अगर देखा जाए तो इसके बाद जो छत्तीस एयरक्राफ्ट को खरीदा गया था असल में उससे भी काफी कंट्रोवर्शियल करने का प्रयास किया गया था और साल 2019 के इलेक्शन के दरमियान तो इन 36 राफेल एयरक्राफ्टों के डील का ही उपयोग करके ऑपोजिशन के तरफ से गेन हासिल करने का प्रयास किया गया। पर आप लोगों के जानकारी के लिए बता दूं कि 36 राफेल एयरक्राफ्ट को खरीदने के बाद भी Indian Air Force के ये जो विदेशी एयरक्राफ्टों को खरीदने का इरादा था उसे बंद नहीं किया गया, बल्कि इस टेंडर को एक संपूर्ण रूप से नया रूप देते हुए MRFA tender मतलब मल्टी रोल फाइटर एयरक्राफ्ट के टेंडर को जारी किया गया, जो बेसिकली 114 फाइटर एयरक्राफ्टों को खरीदने को लेके है। हालांकि दोस्तों, अगर इस टेंडर को भी देखा जाए तो साल 2018 में इस टेंडर को जारी किया गया था और 6 साल पहले रिक्वेस्ट फॉर इंफॉर्मेशन मतलब साल 2018 में रिक्वेस्ट फॉर इंफॉर्मेशन जारी करने के बावजूद 6 साल के अंदर इसे लेके कोई काम नहीं हो सका। हालांकि इस दरमियान कोविड जैसे महामारी आ गया था, जिस वजह से कई सारे प्रोजेक्ट रुक गया, लेकिन अब बताया जा रहा है कि जल्द ही इस टेंडर को भी संपूर्ण करने के तहत आगे बढ़ा जाएगा। अब दोस्तों, यहाँ पे आप लोगों के जानकारी के लिए बता दूं कि MRFA tender Indian Air Force के लिए one of the most important प्रोजेक्टों में से एक है, क्योंकि इस टेंडर के सहारे Indian Air Force को मॉडर्नाइज ही खाली नहीं किया जाना है, बल्कि Indian Air Force के फाइटर एयरक्राफ्टों के स्ट्रेंथ में जो गैप है उस गैप को भी फिल किया जाना है। हालांकि मॉडर्नाइज करने के लिए कई सारे स्वदेशी एयरक्राफ्ट को खरीदा जा रहा है और प्रधानमंत्री श्री नरेंद्र मोदी के ही समय काल में 83 तेजस एयरक्राफ्टों को खरीदने को लेकर भी अनुमति दिया गया है और 97 तेजस एयरक्राफ्टों को और खरीदने को लेकर भी तैयारी किया जा रहा है, जबकि एएमसीए एयरक्राफ्टों को लेकर भी अप्रूवल दिया गया है और ये सभी aircraft Indian air force के पुराने एयरक्राफ्टों को रिप्लेस करने को लेके है और बेड़े के स्ट्रेंथ को मज़बूत करने को लेके है। पर Indian Air Force की तरफ़ से ये साफ़ कर दिया गया है कि 114 fighter aircraft जो है वो काफ़ी महत्वपूर्ण है, क्योंकि ये एक ऐसा टेंडर है जिसके अंतर्गत स्वदेशी एयरक्राफ्टों के साथ पैरेलली विदेशी एयरक्राफ्टों के द्वारा Indian Air Force अपने स्ट्रेंथ को मज़बूत करेगा। और ऊपर से इंडिया के चारों तरफ़ के एनवायरमेंट जिस तरीके से बदल रहा है, खास करके चाइना का एग्रेशन जिस तरीके से इंडो पैसिफिक रीजन में और भारत के साथ लगे हुए बॉर्डर रीजन में बढ़ते जा रहा है और चाइना के द्वारा पाकिस्तान को लगातार हथियारों का सप्लाई किया जा रहा है, उसे भी काउंटर करने के लिए भारत को फ़िलहाल ये जो टेंडर है इसे पूरा करना ज़रूरी है। फ़िलहाल दोस्तों, आप लोगों के जानकारी के लिए बता दूँ कि MRFA tender के अंतर्गत भारत के सामने टोटल आठ एयरक्राफ्टों का अब तक ऑफ़र आ चुका है और इन आठ एयरक्राफ्टों में से छह एयरक्राफ्ट ऐसा है जो कि पहले के टेंडर में मतलब 126 fighter एयरक्राफ्टों के टेंडर में भी शामिल था। और दोस्तों, इन आठ एयरक्राफ्टों को देखा जाए तो इनमें सबसे अधिक एयरक्राफ्टों का ऑफ़र अमेरिका के तरफ़ से किया गया है, जिनमें अमेरिकी कंपनी बोइंग के दो एयरक्राफ्ट मतलब F A eighteen Super Hornet और F fifteen E X Eagle two जैसे एयरक्राफ्ट है तो वहीं पे Lockheed Martin कंपनी के एफ़ ट्वेंटी वन जैसे एयरक्राफ्ट है। जबकि रशिया की तरफ़ से दो एयरक्राफ्ट मतलब मिग कॉर्पोरेशन के Mikoyan MiG-35 और सुखोई के Sukhoi S U thirty five है। जबकि इसके अलावा यूरोप से तीन एयरक्राफ्टों का ऑफ़र हुआ है, जहाँ पे स्वीडन के Saab Gripen और Eurofighter Typhoon जैसे एयरक्राफ्टों के अलावा फ्रांस के डैसॉल्ट एविएशन के rafale भी है। हालाँकि वहीं पे एयरफोर्स की तरफ़ से यह भी साफ़ किया जा रहा है कि टेंडर प्रोसेस को और जल्द से जल्द कंप्लीट करने के लिए एयरफोर्स के तरफ़ से एयरक्राफ्टों के स्पेसिफिकेशन को क्रिटिकल तरीके से जांचा जाएगा ताकि प्रोसेस को और आसान और जल्द से जल्द किया जा सके। वहीं पे रिपोर्टों में यह भी दावा किया जा रहा है कि पहले जिन एयरक्राफ्टों को ऑलरेडी जाँच पड़ताल किया जा चुका है, शायद उसे इस तरीके से जाँच पड़ताल में शामिल ना किया जाए और केवल मात्र उन एयरक्राफ्टों के अपग्रेशन को ही चेक किया जाए। हालाँकि रिपोर्टों में दावा किया जा रहा है कि इस साल के अंत से पहले शायद एयरक्राफ्टों के रिक्वेस्ट फॉर प्रपोजल को जारी कर दिया जाए, पर दोस्तों जनरल इलेक्शन के वजह से एक तरीके से आप कह सकते हैं कि कुछ प्रोसेस में फ़िलहाल डिले हो चुका है। वहीं पे दोस्तों एक तरफ़ जहाँ पे MRFA tender को लेकर भारत को प्रधानमंत्री श्री नरेंद्र मोदी के 10 साल के समय काल के अंदर भी कोई बड़ा सफलता नहीं मिला, लेकिन दूसरी तरफ़ अगर देखा जाए तो हथियारों के मामले में आत्मनिर्भर होने को लेकर भारत को प्रधानमंत्री श्री नरेंद्र मोदी के इस समय काल के अंदर काफ़ी बड़ा सफलता मिल चुका है। और भारत जहाँ पे एक समय तक दुनिया में सबसे अधिक हथियारों को इम्पोर्ट करता था तो वहीं पे अब भारत के द्वारा अन्य देशों को हथियारों को एक्सपोर्ट भी किया जा रहा है। और हाल ही में ही इंडियन आर्मी के एमुनेशन को लेकर मीडिया रिपोर्टों में एक बहुत बड़ा खुलासा करते हुए बताया गया है कि इंडियन आर्मी साल 2025-26 तक मतलब आने वाले एक से दो साल के अंदर अपने एमुनेशन को लेकर आत्मनिर्भर हो जाएगा। मतलब साल 2026 के बाद शायद इंडियन आर्मी को और किसी भी तरीके से किसी अन्य देश से अपने एमुनेशन को खरीदने का आवश्यकता न पड़े। दोस्तों, यहाँ पे आप लोगों के जानकारी के लिए बता दूँ कि प्रधानमंत्री श्री नरेंद्र मोदी की तरफ़ से उठाया गया आत्मनिर्भर भारत के संकल्प के कारण और मिनिस्ट्री ऑफ़ डिफेंस की तरफ़ से कई सारे हथियारों को नेगेटिव इंपोर्ट लिस्ट में शामिल करने के कारण भारत में कई सारे ऐसे प्राइवेट सेक्टर कंपनी है जो कि हथियारों के डेवलपमेंट में और मैन्युफैक्चरिंग में अपना हाथ आजमा रहा है और इन कारणों की वजह से इंडियन आर्मी अपने एमुनेशन के मामले में काफ़ी हद तक आत्मनिर्भर हो चुका है। रिपोर्टों में दावा किया जा रहा है कि 175 अलग अलग टाइप के एमुनेशन के अंदर करीब करीब डेढ़ सौ एमुनेशन में इंडियन आर्मी ऑलरेडी अपने आप को जहाँ पे आत्मनिर्भर कर चुका है तो वहीं पे साल 2025-26 के फ़िज़िकल ईयर तक इंडियन आर्मी बाकी चीज़ों में भी अपने आप को सेल्फ रिलायंस मतलब आत्मनिर्भर कर लेगा। और दोस्तों, ये एक बहुत बड़ा अचीवमेंट है क्योंकि एमुनेशन असल में आर्मी का सबसे बड़ा रिक्वायरमेंट होता है और लड़ाई के दरमियान सबसे अधिक मात्रा में इसी का ही इस्तेमाल किया जाता है। और ऐसे एमुनेशन के मामले में भी अगर अन्य देशों के ऊपर भारत को निर्भर रहना पड़ता है तो लड़ाई में कई तरीके के मुश्किलों का सामना आ सकता है, खास करके सप्लाई चेन में अगर इशू आता है और लड़ाई के दरमियान अगर उन देशों की तरफ़ से सप्लाई को रोक दिया जाता है तो आर्मी को काफ़ी बड़ा झटका मिलेगा। हालाँकि इन चीज़ों को देखते हुए आर्मी को अपने एमुनेशन को लंबे समय से स्टोर करके फिर रखना पड़ता है और स्टॉक में भी काफ़ी बड़े मात्रा में एमुनेशन को रखना पड़ता है, लेकिन अगर एमुनेशन के मामले में आर्मी आत्मनिर्भर हो जाता है तो इससे स्वदेशी तरीके से ही सभी जरूरतों को पूरा किया जा सकेगा और लड़ाई के दरमियान भी सप्लाई चेन को लेकर किसी भी तरीके का कोई इशू नहीं आएगा। यहाँ पे आप लोगों के जानकारी के लिए बता दूँ कि पिछले कुछ समय के अंदर गवर्नमेंट की तरफ़ से जिन इनिशिएटिवों को उठाया गया है, उनके कारण अब केवल मात्र गवर्नमेंट ओन कंपनी जैसे कि ऑर्डिनेंस फैक्ट्री बोर्ड की तरफ़ से ही आर्मी के लिए एमुनेशन का निर्माण नहीं किया जा रहा है, बल्कि भारत के कई सारे प्राइवेट सेक्टर कंपनियों के द्वारा भी इंडियन आर्मी के लिए अलग अलग टाइप के एमुनेशन का निर्माण किया जा रहा है, इवन अपने खुद के एमुनेशन का डेवलपमेंट भी किया जा रहा है। हालाँकि दोस्तों, ये जो इंडोजनाइजेशन है, ये केवल मात्र आर्मी के सेक्टर को लेके ही नहीं, बल्कि नेवी और एयरफोर्स के लिए भी अप्लाई किया जा रहा है। और आप लोगों को बता दूँ कि पहले के मुकाबले में अब नेवी और एयरफोर्स भी काफ़ी बड़े मात्रा में अपने आप को इंडिजनाइज कर रहा है। और नेवी को अगर देखा जाए तो नेवी फ़िलहाल इन तीनों बेड़े में सबसे अधिक इंडिजीनियस हथियारों का उपयोग कर रहा है और नेवी के बड़े बड़े जहाजों से शुरू करके छोटे छोटे बोट और इवन सबमरीन तक को भारत में ही निर्माण किया जा रहा है। हाल ही में भारत की तरफ़ से पहला इंडिजीनियस एयरक्राफ्ट कैरियर को निर्माण करके ऑलरेडी एक बहुत बड़ा अचीवमेंट को हासिल किया जा चुका है। तो वहीं पे अगर एयरफोर्स को देखा जाए तो सबसे अधिक मात्रा में एयरफोर्स में ही इंपोर्टेड हथियारों का उपयोग किया जा रहा था, क्योंकि जो एयरक्राफ्ट है उसे बनाने में भारत अब तक असमर्थ था, लेकिन अब भारत की तरफ़ से धीरे ही सही लेकिन एयरफोर्स को इंडिजनाइज करने की तरफ़ अपना कदम बढ़ा दिया गया। और आप लोगों को बता दूँ कि इंडियन एयरफोर्स के बेड़े में पहला इंडिजीनियस एयरक्राफ्ट के रूप में जहाँ पे तेजस एयरक्राफ्टों को शामिल किया गया है तो वहीं पे टोटल 123 तेजस एयरक्राफ्ट को खरीदने को लेकर ऑर्डर किया गया है और 97 और अतिरिक्त एयरक्राफ्टों को खरीदने को लेकर भी तैयारी किया जा रहा है, जबकि एएमसीए जैसे एयरक्राफ्टों को भी बनाया जा रहा है और नेवी के लिए twin engine deck based fighter एयरक्राफ्टों को भी बनाया जा रहा है। इसके अलावा एयरफोर्स के बेसिक ट्रेनिंग एयरक्राफ्ट से शुरू करके एडवांस जेट ट्रेनर एयरक्राफ्ट तक को भी स्वदेशी तरीके से बनाया जा रहा है और ट्रांसपोर्ट एयरक्राफ्टों को भी बनाने को लेकर एक इनिशिएटिव उठाया गया है, जिसमें कि प्राइवेट सेक्टर कंपनी टाटा की तरफ़ से मदद किया जा रहा है। वहीं पे दोस्तों, अगर आर्मी के अन्य हथियारों को देखा जाए तो टैंक से शुरू करके स्मॉल आर्म्स और आर्टिलरियों में भी भारत अपने आप को आत्मनिर्भर कर रहा है। और आप लोगों को पता ही होगा कि कई तरीके के आर्टिलरी गनों को अब तक इंडियन आर्मी के लिए निर्माण किया जा चुका है और भारत के private sector company Kalyani strategic systems limited की तरफ़ से भी आर्टिलरियों के सेक्टर में हाथ आजमाया जा रहा है और कंपनी की तरफ़ से कई तरीके के स्वदेशी आर्टिलरियों को अब तक बनाया जा चुका है। जबकि टैंकों को देखे तो ओरिजिनली भारत की तरफ से अर्जुन मार्क वन टैंकों को निर्माण करके इस मामले में ऑलरेडी एक अचीवमेंट हासिल किया जा चुका है और अर्जुन मार्क वन ए टैंकों को भी तैयार किया जा रहा है और जोरावर टैंक भी बनके तैयार है। जबकि इसके अलावा अर्जुन मार्क टू टैंक को भी बनाया जाएगा और एफ प्रोजेक्ट के अंतर्गत भी एक नए टैंकों को तैयार किया जाएगा जो कि पुराने हो चुके रशियन और सोवियत टैंकों को रिप्लेस करेगा। दोस्तों, आप लोगों को क्या लगता है कि प्रधानमंत्री श्री नरेंद्र मोदी के टर्नियर के अंदर ये जो MRFA tender पूरा नहीं हो सका है, क्या ये प्रधानमंत्री श्री नरेंद्र मोदी की तरफ से उठाए गए इनिशिएटिवों के लिए एक बहुत बड़ा फेलियर या धब्बा साबित हो सकता है? कमेंट करके अपने राय अवश्य दीजिए। दोस्तों, आज के इस वीडियो को यहीं पे ही करते समाप्त। किसी और एक दिन किसी और एक वीडियो में मिलेंगे, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।